अगाव में एक मिनी स्टीडियम का प्रस्ताव हम लोग बेज रहें उस प्रस्ताव में मिनी स्टीडियम के साथ साथ ओपिन जिम की भी व्युस्था होगी और वहां परियाप्त जमीन है और उप्यूग जमीन है तो उसका प्रस्तावन लोग सीगर बना कर भेज रहें सासन द्वारा बीस मिनी स्टीडियम के बनाने के निर्देश थे उसमें जन्पदम रोहा का भी एक मिनी स्टीडियम था जो चैनित हो करके जा रहा है मुहमत समी के गाओं में उतरप्रदेश सरकार एक स्टीडियम बनाने पर काम कर रही है जमीन का चैन प्रक्रिया में है और शेगर ही उचिकोट का एक स्टीडियम वहां निर्माल कराया जाएगा जिससे आने वाली प्रतिभावों को खेलाडियों को मौका मिल सके है कि उम्मा समी जी के गाओं में एक मिनी स्टीडियम का प्रस्ताव हम लोग बेज रहे हैं उस प्रस्ताव में मिनी स्टीडियम के साथ साथ उपन जिम की भी व्युस्ता होगी और वहां परियापत जमीन है और उप्यूग जमीन है तो उसका प्रस्तावन लोग सीगर बना कर भेज रहे हैं सासन द्वारा बीस मेनी स्टेडियम के बनाने के निर्देश थे उसमें जन्पदम रोहा का भी एक मेनी स्टेडियम था जो चैनित हो करके जा रहा है मुहमत समी के गाओं में उतरप्रदेश सरकार एक स्टेडियम बनाने पर काम कर रही है जमीन का चैन प्रक्रिया में है और शेगर ही उचिकोट का एक स्टेडियम वहां निर्माल कराया जाएगा जिससे आने वाली प्रतिभावों को खेलाडियों को मौका मिल सके मुहमत समी जी के गाओं में एक मिनी स्टेडियम का प्रस्ताव हम लोग भेज रहे हैं उस प्रस्ताव में मिनी स्टेडियम के साथ साथ में उत्रप्रदेस सरकार एक स्टेडियम बनाने पर काम कर रही है जमीन का चैन प्रक्रिया में है और शेगरी उचिकोट का एक स्टेडियम वहां निर्माल कराया जाएगा जिससे आने वाली प्रतिभाओं को खेलाडियों को मौका मिल सके अमार्समी के गामें एक बिनी स्टेडियम का प्रस्ताव हम लोग भेज रहे उस प्रस्ताव में मिनी स्टेडियम के साथ साथ आपेन जीन की भी व्यास्था होगी और वहां परियाबत जमीन है और उपईऊग जमीन है तो उसका प्रस्तावन लोग सीगर बना कर भेज रहे हैं सासन द्वारा बीस मेनी स्टेडियम के बनाने के निर्देश थे उसमें जन्पदम रोहा का भी एक मेनी स्टेडियम था जो चैनित हो करके जा रहा है महमत समी के गाओं में उतरप्रदेश सरकार एक इस्टेडियम बनाने पर काम कर रही है जमीन का चैन प्रक्रिया में है और शेगर ही उचिकोट का एक इस्टेडियम वहां निर्माल कराया जाएगा जिससे आने वाली प्रतिभावों को खेलाडियों को मौका मिल सके